कंधे की तकलीफ, जो पेशेंट भी ओ पी डी में विजिट करता है वो ये कहता है डॉक्टर साहब फ्रोजन शोल्डर हो गया, और कंधे में किसी को भी तकलीफ होती है वो डायरेक्टली कह देता है कि फ्रोजन शोल्डर हो गया। देखें, फ्रोजन शोल्डर कॉमन है प्रॉब्लम, कंधे के अंदर तकलीफ में एक एंड रिजल्ट है कि फ्रोजन शोल्डर अक्सर लोगों को हो जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हमेशा जो कंधे की तकलीफ है वो फ्रोजन शोल्डर की वजह से ही हो। तो कंधे में और भी बहुत सारी वजूहात हैं जिसकी वजह से फ्रोजन शोल्डर हो सकता है। हमारे कंधे के अंदर मसल्स होते हैं, खासतौर पे एक मसल होता है सुप्रास्पाइनेटस कहलाता है। वो मसल हमारी, अगर आप इस मॉडल को देखें, मैंने स्पेशली इस पर नीडल भी लगाई है, अगर इस मॉडल को देखें आप, ये जो टेंडन जा रहा है ये सुप्रास्पाइनेटस का है, और अगर ये वाली हड्डी आप गौर करें, अगर इस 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 मसल में सोजिश हो जाएगी तो क्या होगा, जैसे ही कंधा आप ऊपर की तरफ उठाएंगे तो ये ये जो सोजिश है इस हड्डी को टकराएगी और पेशेंट को तकलीफ होगी। अक्सर पेशेंट इसको फ्रोजन शोल्डर के साथ कंफ्यूज करते हैं और मेरे पास आते हैं डॉक्टर साहब हमारा कंधा नहीं उठ रहा, हमें फ्रोजन शोल्डर हो गया है। तो मैं समझता हूं कि ये डायग्नोसिस तो हमारा काम है बनाना, आपका काम नहीं है कि ये फ्रोजन शोल्डर है कि ये क्या मसला है। आमतौर पे जब ये वाला प्रॉब्लम होता है, इस मसल के अंदर जब सोजिश हो जाती है, यहाँ पे एक बरसा भी होता है उसमें भी सोजिश हो जाती है, तो इस जगह पे ब्लड सप्लाई बहुत कम होती है। तो जब इस जगह पे ब्लड सप्लाई बहुत कम होती है तो यहाँ पर जितनी भी मेडिकेशन हम देते हैं आपको वो यहाँ तक पहुंचती नहीं है। तो इसका बेस्ट सोल्यूशन ये होता है कि हम कुछ ऐसा करें, ऐसी चीज करें कि सारी की सारी मेडिकेशन यहाँ तक पहुंच जाए। एक ऑप्शन तो यह है कि इसको एब्सोल्यूट रेस्ट दे दें, समझ लें कि इस तरह हो गया जैसे फ्रैक्चर हो गया, आप कम से कम एक हफ्ते के लिए पॉलीस्लिंग के अंदर अपने हाथ को रेस्ट दे दें, इस पे आप आइसिंग करें तो इंशाअल्लाह ताला काफी हद तक चांस है कि ठीक हो जाएगा। अगर इसके बावजूद भी ठीक नहीं होता है तो तरीका यह है कि बेस्ट सोल्यूशन यह है कि हम इसी मसल के अंदर इंजेक्शन लगा दें। इस मसल में अगर हम इंजेक्शन लगा देंगे तो जितनी मेडिकेशन है वो सारी की सारी इस मसल के अंदर पहुंच जाएगी, इस टेंडन में, वो टेंडन की सूजन डायरेक्टली उतर जाएगी। क्योंकि टेंडन मैंने जैसे कि बताया पहले ही एवेस्कुलर होता है, इस वजह से जितनी दवाइयां आप ओरल खाते हैं वो बजाय यहाँ पहुंचने के आपके मैदे को नुकसान पहुंचाती हैं और आपके जिस्म में मुख्तलिफ जगहों पर भी जाती हैं, और यहाँ पे सिर्फ पच्चीस परसेंट पहुंचता है। तो मेरा मशवरा हमेशा ऐसा होता है कि जो भी पेशेंट इस तरह की pain में मुब्तला है सबसे पहले वो रेस्ट करें, बार बार ऐसा ना करें कि देखें यूं बार बार ना अपने कंधे को हिलाएं कि देख देखें कि यार ठीक हो गया हूं कि मैं नहीं ठीक हो गया हूं। और अगर रेस्ट से ठीक नहीं होता तो अपने ऑर्थोपेडिक पर विजिट करें और इस जगह पर इंजेक्शन लगा दें।